इतिहाद न्यूज़ को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा अमरीका तालिबान से डर गया पहले तो तालिबान दैशेगर था अब कैसे अच्छा दोस्त बन गया यह इस पर गौर करते हैं इस ख़बर पर दुनिया का सबसे बड़ा ताकत वर मुर्ग अमरीका जब अफगानिस्तान से शांती हुआ रता है कतर दोहा में यहां मुझाकरा जारी है लेकिन सवाल यहां उड़ता है कि क्या अमरीका की घमंडी और ताकत का नशा तालिबान ने उतार दिया अफगानिस्तान की अपनी तारीख रही है कि इन पर आज तक कोई हुकुमत नहीं कर पाया दुनिया की सबसे बड़ी ताकतों को गरीब अफगानी खंडरों में दम तोड़ता देखा जा रहा है इसलामी सोच और फिक्र यहां की तैजीव है अफगानी पटान दुनिया में मशूर है इनके ताकत का भी मुकाबला कोई नहीं कर सकता दुनिया के सहत्मंद लोगों में अफगानिस्तान है लिहाज़ा कभी सोव्यत यूनिया भी दुनिया में सुपर पायुर के हैसीत रखता था आज जैसे अमरीका है उसी तरह सोव्यतुनियन था जो गलती अमरीका ने की थी वही रशिया ने की थी सोव्यतुनियन ने अपना कब्जा जमाना चाहाँ 1979 से लेकर 1989 तक का अफगानिस्तान सोव्यतुनियन की जंग जारी रही अफगानी पठानों में गुलामी से नफरत है और यही वज़ा है कि आज भी आजाद कबाईली हुकूमते रहती हैं कबाईली सरदार रहते हैं और अमरीकी हुकूमत रहने के बावजूद भी कबाईली हुकूमतों में दखल देने की हम्मत अमरीकी फाज़ों में भी नहीं होती थी दुनियादी तोर पर इन्हें जंगजू कहा जाता है आपको दुनिया भर में बेगरत लोग मिलेंगे पर गैरतमंदी के लिए असमत वाजमत के लिए जान की बाजी लगाने वाले अफगानी पठान नजर आएंगे सोवेत उनियन के अख्तदार के खिलाब अफगानी जियालों ने हतियार उठाए सोवेत उनियन के खिलाब जिहाद का एलान किया गया और सोवेत उनियन में कई सारे मुलकों की जदीद हतियारों से लेस फाज़ों ने दो नाली की बंदूग से लडने वाले अफगानी ता है कि सुवेत उनियन के लौटने के बाद अफगानिस्तान में खाना जंगी हुई दो कबिलों के सरदार एक्तदार के लिए लड़ने लगे हमद्शामसूद और गुलबदीन हिकमत यार के दर्मियान खाना जंगी हुई फिर तालिबान की हुकुमत आई तालिबान मदरसे में पढ़ने वाले बच्चों को कहा जाता है सुवेत उनियन के जंग के दर्मियान जो बच्चे अफगानिस्तान पाकिस्तान के सरदों जो मदरसे थे वहाँ पर पढ़ने के लिए गए और यही तालिबान बनकर उभरे और अपने अमीर मुला उमर के जेर कयादत अफगान इसलामी सोच और फिक्र की तालिबान जब एक्तदार पर आई तो उन्होंने थेटरों को बंद किया और फिल्मी अदाकरों को थेटरों में बांद कर पूरी थेटर को ही धमाकों से उड़ा दिया जना करने वालों को सर्याम कतला करना चूरी के लिए हाथ काटना और शराब नशाब पर पाबंदी लगा दी गई एक इसलामी हकूमत अमरिका को रास नहीं आई और 2001 में अलकाइदा की जानिब से वर्ल्ट्रेड सेंटर पर हमला हुआ और यह और बात है कि वर्ल्ट्रेड सेंटर पर हमला हुआ अलकाइदा ने कराया किसी और ने इस पर आज भी चर्चा जा रही है पर उसमें उसामा बिन लादेन को अमरिका के हवाले करने पर तालिबान अमरिका में तनाज़ा बड़ा इसलामी शरीया हुकूमत के तैर तालिबान हुकूमत ने यह साप इंकार किया कि उसमें बिन लादेन हमारा इसलामी भाई है और हम आपसे जंग करेंगे पर इसे आपको हवाले नहीं करेंगे और तब से अब तक तालिबान 18 साल से अफगानिस्तान में अमरिका से जंग कहा यह भी जा रहा है कि अमरीका की सबसे मेंगी लड़ाई अफगानिस्तान में लड़ी गई जिसमें सबसे ज्यादा जानी माली नुक्सान हुआ यह बिल्कुल अजीब लगता है कि जहां अमरीका अपने आपको दैशतगर्दी के खलाप लड़ने वाला मसीहा समझता है वह अमरीका और पूरी दुनिया को तालिबान के लिए मुट्धी कराने वाला दुनिया के सामने अमन की गुहार लगाने वाला अब खुद तालिबान के सामने घुटने टेकता नजर आ रहा खैर दिसम्बर 1999 में इंडियन एरलाइंस का हवाई जाहाज इसी तालिबान ने अग हैरोकार समझने वाले भाजपा हुकूमत उस वक्त इक्तदार पर थी और इन्होंने ही तालिबान के साथ मुहाइदा कर ना सिर्भ भारत के जेल में बंदातंकियों को रिया किया था बल्कि लाको रुपिये दिये थे अब यहाँ भी सोचने की बात है कि अगर तालिबान अ का इस्तगबाल खैर मगदम करना अमरिका पर भरोसा रखना कितना दुरूस्त होगा इस पर भी हमारी नजरे सानी होने जरूरी है इत्तिहाद लिए देखने के लिए शुक्रिया अल्ला आपिस